हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? हमारी पूरी सीरीज आने वाली है Indian Modern History पर and this is the very first topic of Indian modern history, जिसमें यूरोपियंस ने इंडिया में एंट्री करना स्टार्ट किया था और कैसे कैसे वो लोग इंडिया में आते रहे और फिर ये देखते ही देखते कैसे हो गया कि एक कंपनी जो किसी कंट्री में बिजनेस करने के पर्पज से आई थी और बाद में उसने उस कंट्री पर रूल किया था। तो ये सारी स्टोरी हम जानेंगे आने वाली वीडियोज में एंड ये फर्स्ट टॉपिक है जिसमें यूरोपियंस का एंट्री करना इंडिया में स्टार्ट हुआ था। जैसा कि आप जानते हैं, जो स्टूडेंट्स competitive exams की प्रिपरेशन करते हैं उन्हें हिस्ट्री पढ़नी ही होती है और ये काफी बोरिंग भी लगता है, बट यहाँ पर मैंने एनिमेटेड वीडियोस बनाई हुई हैं जिसमें डिटेल्ड में मैंने सारी चीज़ें कवर करी हुई है। तो आप यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर यहाँ पढ़ सकते हैं और you can remember all the things very easily. और ये गारंटी मेरी है कि यहाँ पर आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन ही मिलेगी। अब जैसा कि हम इतिहास की बात कर रहे हैं तो एक फेमस लाइन है, उसके बिना हम इतिहास शुरू नहीं कर सकते। वो ये है कि कहते हैं इतिहास अपने आप को दोहराता है, अच्छी चीज़ों में भी और बुरी चीज़ों में भी। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमें इतिहास के बारे में पता नहीं होता तो वो चीज़ हम रिपीट कर देते हैं। पर अगर हमें इतिहास के बारे में पता होगा तो भी वो दोहराएगा अच्छी चीजों में और दोहराने से बच जाएगा बुरी चीजों में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। This channel is completely for knowledge purpose. This is RJ and you are watching Mission 360, so stay tuned. तो टोटल पांच कंट्रीज इंडिया में आई थी। वन बाय वन हम डिटेल में देखेंगे कि ये कौन कौन सी कंट्रीज थी। सबसे पहले जो कंट्रीज के लोग आए थे वो थे पोर्तुगीज, जो पुर्तगाल से आए थे। ये इंडिया क्यों आए थे? क्योंकि इनको ट्रेड करने के लिए कोई कंट्री चाहिए थी, क्योंकि ऑटोमन एम्पायर एंड इटली में ट्रेड ठीक से नहीं हो पा रहा था। तो ये घूमते घूमते इंडिया पहुंच गए। जो सबसे पहला इंसान इंडिया में आया था वो था Vasco da Gama. Vasco da Gama India में 1498 में आया था। जिस जगह आया था वो थी कैलिकट, जो केरला में है। और ये वापस गया होगा, उसके बाद ये फिर से वापस आया था इंडिया में, क्योंकि ये कुछ ऑब्जर्व करके गया था यहाँ पर किस चीज का बिजनेस हो सकता है। तो ये वापस 1502 में वापस आया था। और जब ये वापस आया था तो एक मोटिव से आया था कि इनको बिजनेस करना है। यहाँ पर इंडिया में मिर्च मसालों का काफी अच्छा खासा बिजनेस था शुरू से ही, जो कि आज भी है। तो पहले शिप्स के थ्रू ये लोग ट्रैवल किया करते थे। तो शिप का एक ड्राइवर भी होगा जिसका नाम था अब्दुल मजीद। और जिस बंदे ने इंडिया में वास्को डी गामा को रिसीव किया था वो था जामोरिन। मैं ये पॉइंट्स आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बिलीव मी, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एक टाइमलाइन आती है 1505 में। 1505 में Francisco de Almeida first Portugal governor बनता है इंडिया में। वो अपना अच्छा खासा नेवल कंट्रोल स्टैब्लिश कर लेता है इंडिया में, क्योंकि इनको हमेशा आशंका रहती थी कोई भी इनके ऊपर हमला कर सकता है, तो ये नेवल कंट्रोल सबसे पहले करते थे। तो अब एक और टाइमलाइन आती है 1509। 1509 में अल्फांसो डी अल्बुकर्क इंडिया में आया था और उसने इंडिया में दो बड़े काम करे थे। पहला, उसने अपनी पावर को बहुत ज्यादा बढ़ाया था, मतलब पोर्तुगीज की पावर को बहुत ज्यादा बढ़ाया। सेकंड, उसने गोवा कैप्चर किया था 1510 में, क्योंकि जब उसकी पावर बढ़ चुकी थी 1509 में तो उसने गोवा कैप्चर कर लिया from the ruler of Bijapur.
1530 में नीनो दे गुना एक बंदा था जो कि पोर्तुगीज था, उसने ट्रेड कैपिटल को शिफ्ट किया कोचिन से गोवा में। अब जब गोवा में उनका कैपिटल शिफ्ट हो गया था तो इसी वजह से गोवा में आप कभी रेस्टोरेंट देखना, होटल्स देखना या फिर उनके रिजॉर्ट देखना, उसमें दे दे गुना दे दे करके नाम बहुत आता है। तो इस नीनो दे गुना ने एक काम और किया, इसने कैप्चर किया Diu in 1535 and Daman in 1559। पंद्रह सौ उनसठ में दमन कैप्चर किया। और यहाँ पे हम जो भी कवर कर रहे हैं वो डिटेल में कवर कर रहे हैं, तो ये शॉर्ट नोट की तरह नहीं है। मेरे वर्ड्स पर ध्यान देना, कई बार ऐसी चीज़ होती है जो मैं स्लाइड्स में नहीं डाल पाता हूँ, वो वर्ड्स में होते हैं, तो आपको ऑडियो भी ध्यान से सुनना है। और सेवनटीन्थ सेंचुरी तक आते आते इनकी पावर कम होने लगी थी, इनको काफ़ी सारे फेलियर्स मिलने लगे थे। और 1622 में इन्होंने हॉर्मोज हार गए थे ब्रिटिश से, 1631 में ये हुगली हार गए थे मुगल से, और 1661 में इन्होंने चार्ल्स टू को बॉम्बे गिफ्ट कर दिया था। और सत्रह तक आते आते मराठा ने कैप्चर कर लिया था सेलेसेट एंड बेसिन, मराठा ने सेलेसेट एंड बेसिन को कब्जा लिया था। तो पुर्तगाल के बाद नेदरलैंड से लोग आए थे जिनको हम डच पीपल बोलते हैं उनको। तो डच के लोग इंडिया में आए थे पंद्रह सौ पचानवे में। जो सबसे पहला इंसान इंडिया में आया था वो था कॉर्नेलिया हॉलीमैन। ये इंडिया में सुमात्रा एंड बैंटम में आया था। आज की डेट में ये जगह इंडोनेशिया में है, लेकिन इंडोनेशिया उस टाइम पे इंडिया का ही पार्ट था। डच लोगों ने डच ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई थी 1602 में, जिसका सेंटर रखा गया बटाविया, जिसमें 17 डायरेक्टर्स थे। और ये मेन बिजनेस जो था वो स्पाइसेस के लिए करने आए थे, लेकिन लेटर ऑन ये रॉ सिल्क, इंडिगो और काफ़ी सारे बिजनेस करने लगे। ऐसे करके इन्होंने अपना बिजनेस इंडिया में एक्सपैंड किया। अब जैसा कि हमें पता है कि इस टाइम पर नेदरलैंड और पुर्तगाली लोग इंडिया में हैं, तो अब इन दोनों में आपस में कंपटीशन होने लगा और आपस में लड़ने भिड़ने लगे। तो फिर डच के लोगों ने, जो नेदरलैंड के लोग हैं, उन लोगों ने पुर्तगाली के लिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट करी। डच के लोगों ने गोवा कैप्चर कर लिया 1639 में, मलेशिया कैप्चर कर लिया 1641 में और सिलोन 1658 में। सिलोन श्रीलंका में है और ये सबसे बड़ा पुर्तगाली सेटलमेंट था जिसको डच ने एक्वायर कर लिया या कब्जा लिया पुर्तगाली से। और डच के लोगों ने फैक्ट्रीज स्टैब्लिश की कनाकुल में 1689 में, मालडा में 1676 में। ये दोनों ही जगह बंगाल में है। अब जिस टाइम पर ये नीदरलैंड और पुर्तगाली लोग इंडिया में आए थे उस समय पहले से ही मुगल साम्राज्य इंडिया में था और मुगलों का राज था। तो फिर जो भी इनको ट्रेड करना होता था इनको मुगल से परमिशन लेनी होती थी। तो उस टाइम पर परमिशन को बोलते थे फरमान। तो डच वाले लोगों ने, जो नीदरलैंड के लोग हैं, उन्होंने औरंगजेब से फरमान लिया फॉर फ्री ट्रेड। और एटीन सेंचुरी तक आते आते ये कम होने लगे, इनकी पावर्स कम होने लगी। और लास्ट में बैटल ऑफ बिडारा था जो अंग्रेज़ों के साथ हुआ था, वो ये हार गए थे 1759 में हुआ था। और लास्ट में अंग्रेज़ों ने इनको कुत्ता बना के मारा था। ये देखो कैसे गुस्से में लाल हो रहा है और कैसे भभक रहा है। तो अब लास्ट कंट्री रह गई है, वो है डेनमार्क। तो डेनमार्क के लोगों को डैनिश पीपल भी बोलते हैं। तो डैनिश लोगों ने एक ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई थी इंडिया में, जो 1616 में बनाई थी डैनिश ईस्ट इंडिया कंपनी। और इनके कुछ सेटलमेंट्स थे इंडिया में, जैसे कि एक ट्रैंक्यूबार तमिलनाडु में था, 1620 में बनाया था। एक था सेरामपुर बंगाल में सोलह में बनाया था। और ये ज़्यादा कुछ खास कर नहीं पाया इंडिया में, तो इन्होंने अपना सारा बेच बाच के, इनको समझ आ गया था कि यहाँ पे कुछ हो नहीं पाएगा, तो उन्होंने अपना बेच बाच के, ब्रिटिश को बेच बाच के ये लोग यहाँ से निकल गए। अब उसके बाद एटीन सेंचुरी तक आते आते सिर्फ इंग्लिश और फ्रेंच लोग ही बचे थे, जब औरंगजेब की डेथ हो चुकी थी, तो इन दोनों में ही वॉर चल रहा था। लाइक करें अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो, सब्सक्राइब करें चैनल को ताकि आप इस तरह के वीडियोस और देख पाएं। शेयर करें उन लोगों के साथ जो Bharat ka Itihas जानना चाहते हैं डिटेल में। Press the bell icon. Thanks for watching and at last जय हिंद।